दुनिया भर की लोग पिछले साल से कुरोना के साई में जिन्दगी जीने पर मजबूर हैं लेकिन आज की स्थिती ऐसी हो चुकी है कि कुरोना के नाम से ही डर लगने लगा है बॉलिवूर्ड स्टार अक्षे कुमार जैसे फित अभिने तब ही कुरोना की चपेट में आ चुके हैं खेर बात आज कुरोना के संक्रमन की नहीं हम बात करने जा रहे हैं शादियों की क्योंकि जल्द ही शादियों का सीजन शुरू होने जा रहा है लेकिन आपको क्या याद है आखरी बार कब ऐसी शादी में गए थे जहां जम कर धमाल मच रहा हो खूप सारे महमान थे डीजे पर डांस पर गाने बज रहे थे और खूप सारा खाने को था नहीं है ना याद होगा भी कैसे कोरोना ने बीते सोला महीने में ऐसा होने भी नहीं दिया अब जब शादिया ही नहीं हुई है तो बैंक का लोन कैसे चुके चौकी अमत बस देखी की कैसे बंद हुआ बैंड बाचा बारात स्काधियां तीयसा उस्टा होता है जिसमें हर कोई शरीक होकर उस पल को इंजॉय करना चाहता है लिकिन कूरुना काल मैं जिस तरह के हालात पिसले एक साल से बन रहे हैं शादिया तो हो रही है लेकिन कुरना गाइडलाइन के साथ जहां पहले शादियों में हजार लोग शामिल होते थे अब केवल बेहद करीव रिस्तिदार ही शादियों में शामिल होते हैं इसका सीधा जो असर पड़ा है वो टेंट, केटरिंग, लाइट, साउंड से जड़ो हुए लोगों पर पड़ा है उनके सामने जीवन यापन तक का संकट खड़ा हो गया आप देख सकते हैं कि इस वक्त हमें गोदाम में मौझूद हैं जहां पर लाइट, के साथ ही चो केटर कर्मों को आईजित करने से, ऐसे मैं इस जो पूरी इंडेस्ट्रिय है, इसके सामने एक बड़ा संकट खड़ा हो गया अगया हो गया कि वो आकिरकार करें तो करें क्या क्योंकि कुर्णा को लेकर जिस तरह के हालात लगातार पनपते जा रहे हैं उसको देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि जल्द ही कुर्णा से निजात नहीं मिलने वाली है और यह जो सामान आप देख रहे हैं कि गुदाम में रखा हुआ है, वो सामान इसी तरीके से गुदाम में रखा होगा, हलाकि कोशिश की जा रही है इस रवसाय से जोड़े लोग के द्वारा की गाइड लाइन जारी की जाए, जिससे इस पर्ष्ट हो सके कि आगामी भविश इस इंड़स्ट्री का कैसा होगा, क्योंकि इस इंड़स्ट्री से जो लोग जोड़े हुए हैं, वो रोज कमाते हैं और रोज खाते हैं, तो आज हमारी कोशिश है कि इस जो टेंड और कैटिंग ववसाय होता है, इससे जो लोग जोड़े हुए हैं, उन से हम बात करें, उ उसका नाम आते ही बैंड बाजा धूम धड़ाका के खयाल आने लगते हैं। डीजे में कौन सा संगीत बजना है और किस गाने पर डांस करना है। इसकी रहसल भी शुरू हो जाती है। डीजे बैंड रोड लाइट की बुकिंग शुरू हो जाती है। तब एक अलग ही तस्वीर नजर आती है। चका चौंध से भराज शादी का गार्डन होता है, डीजे बच रहा होता है। लोग अच्छे अच्छे कपड़े पहन कर शादी में जाते हैं और महमानों से तो मिलते ही हैं। साथ ही लजीज खाना भी खाते हैं। लेकिन कुरोना महमारी ने शादीयों की रौनक को खत्म कर दिया है। शादीयों का स्वरूप बदल गया है। अब शादियों में ना तो महमान है, ना लाइट है और ना ही म्यूजिक। और रही बात खाने की, तो अब महमान खाने से भी दूर हो रहे हैं। क्यूं ये सवाल महत्वपून है, तो उसका जवाब हमने स्पेशे से चुड़े हुए लोगों से ही जाना। इसले साल भी ये सीजन पूरा नश्ट हो गया था, इस साल भी वो नश्ट की करगार पर जा रहा है। और हर वेपारी ने इस साल बहुत उमीदों के साथ काफी समान वेपारीों से खरीदा, लोगों लेके खरीदा, लोगों से काफी एड़वास लिया वेपारी, बगर अब ये लग रहा है कि वो किस प्रकार से बैंक का करज, वेपारीों का करज किस प्रकार से चुगाएंगे क्योंकि उनका परिवार जिनके साथ लाखों लोग मदद बदिश में जोड़े हुए हैं, वो बुखमरी की कगार पर आचुके हैं, क्योंकि इस वेफसाय के साथ अन्यों के छोटे बड़े वेफसाय जोड़े हुए हैं, सब के सब बुखमरी के कगार पर आचुके हैं, अगर यह तो रही पेटिंट की बात, अब बाद शादियों से जुड़े अन्य वयवसाय की, क्योंकि शादियों से जुड़े व्यापार केवल टेंट और गार्डन बस नहीं, अन्य दस प्रकार के व्यापार भी शादियों पर ही आश्रित हैं, उनमें ही आता है फूलों का व्यापार और केटरिंग का व्यापार करने वाले, जो खाना बनाते हैं, तो केवल टेंट वाले ही कुरुना से परिशान नहीं हैं, लगतार बरते कुरुना संख्रमन और पावंदियों की वज़ा से एक लाइन से व्यापारी परिशान हैं, तो सुनिए केटरिंग का काम करने वाले कैसे बता रहे हैं अपनी व्याथा, विस्टेज सजाने वाले, शादी हॉल को फूलों की खुश्पू से महकाने वाले कह रहे हैं कि अब तो फूल खेतों में ही सड रहे हैं, कि अब लोगों कुछ मदद है, कहां से लाइन लोग क्या करें यह भी हमारा बोट बड़ा एक कारण मेना हुआ है जब कि गोडान, लोकान, मकान, सब कराय भरते बड़ते हम लोग भी परेशान हो चुके हैं अब परिस्टिती बहुत खराब है पिछला सीजन भी क्या हमारा करोना की वज़े से खराब हो गया और इस सीजन में भी क्या हमने जो फूल वालों को आगे जो किसानों को एड़वांस दिया था कि आगे हमारा सीजन आएगा, हम आगे काम करेंगे दो पेसे कमाएंगे, अपनी रोजी रोटी चलाएंगे तो उसे साब से हमारा क्या है, यह आगे जो एड़वांस दिया वो भी हमारा डूबरा, आगे पाईटी हमारे उपर पेसर बना रही है कि हमने जो एड़वांस दिया वो आप हमें रिटन करें जब घर में रंग बिरंगी लाइट लग जाती है तो घर और साधा खुबसूरत हुजाता है, जब घर के सामने डीजे बज़ता है तो लोगों को पता चल जाता है कि घर में शादी है, डीजे पर बजने वाले गाने को सुनकर हर कुईत रखने लगता है शादी में जान डालने वाले डीजे और लाइट अब सब रखे हुए हैं और शादियों में रंग लाने वाले डीजे लाइट का काम करने वाले परिशान है क्योंकि ना तो बच्चों की फीस देने के लिए पैसे हैं और ना ही खाने के लिए उनके पास राशन और सरकार केवल कह रही है कि मदद करेंगे लेकिन कब उसका जवाब किसी के भी पास नहीं है जाजए लेखिं सेसीजन काम रहता है कि मैंने के सीजन काम रहता है जिसमें हम कमाते हो खाते हैं वेसी से और प्रण पुर्शन चलता दर्साथ का अब उसले साल भी चलागीं पूरा इस साल भी चला जा झाएँ अब फेसे जीवनियापन करने के लिए बहुत समस्या है, तो समझ में नहीं नहीं आ रहा है, क्या कर रहे हैं? हमारा तो बेसे ही एक साल से बन था, अभी चलने की उमिद थी, फिर लग दाउन लग गया, घर में खाने को कुछ भी नहीं है, परशाण आल घूम रहा है किस तरह से भी जादा करते होगी, दुकान का भी कराय जेना होता है, रोजगार मिली रहा है, जितना था जब अपूई जब चलीगी किराय में, खाने तक के नहीं हैं, अभी तो कोई उमीद नहीं है, किसी भी काम को चालू होने में, हम लोगों को बहुत ज्यादा परशानी हो दुल्हे के लिए तो खोड़ा बेहत जरूरी होता है, क्योंकि यह तो रिती है, बारात सजेगी, महमान आएंगे, दुल्हा खोड़ी पर बैठेगा और अपनी दुल्हन को लेने उसके घर जाएगा, तो दुल्हे को खोड़ा मोहिया कराने वाले कह रहे हैं, कि शादिया तो को ही नहीं रही, तो हम खोड़े को कहां से अनाच खिलाएं, हमारे पास तो खुद खाने के लिए नहीं है इवेंट इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोगों के सामने परेशानिया खत्म होने का नाम नहीं ले रही है, बाइस सप्रेल से शादियों के सीजन की शुरुवात होने जा रही है, लेकिन जिला प्रशासन ने संबंध में कोई गाइडलाइन जारी नहीं की, वहीं इस व रवसाय से जुड़े लोगों का कहना है कि हम क्या करें, हम लोगों कहां से चुकाएंगे, हम लोगों से एडवांस लेकर बैठे हैं, लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कहां से हम उनका एडवांस पापस करें, क्योंकि शादियां हो नहीं रही हैं, और बिना शादियों के हम क्या बारजा और बारात एक इashaka शब्द है जिसके बारे में सुनते ही चैरे पर खुशी आ जाती है लेकिन कोरुना कारण में ये जो शब्द है इस तरीके से मायने है ना तो बेंट बज रहा है ना बारात आ रही है ना किसी तरह का कोई स्वागत कर रहा है लेकिन इस लेकिन सरकार को जरूर कुशिश करनी चाहिए कि इस वेफ़साय से जो लोग जोड़े हैं उनकी जल से जल मदद की जाए क्योंकि साल भर का वक्त निकल चुका है किसी तरह के कोई सांसकेत एक कारिक्व नहीं हुए धार में कारिक्व नहीं हुए और कभ ये कारिक्व हो कैमिरा परिशन मनीज के साथ वेवब गुपता अनादी टीवी हुपाल